सर कहा जा रहा है कि जल्दी salman khan की फिल्म kick 2 का ऑफिशियल अनाउंसमेंट सुनने को मिल सकता है, क्या लगता है कब तक होगा?
जी हाँ, देखिए मुझे ऐसा लगता है कि kick 2 के लिए हमें थोड़ा सा इंतज़ार करने की ज़रूरत है। अगर हम बात करें फिल्म की तो काफ़ी ज़बरदस्त फिल्म सक्सेसफुल रही है। अगर आप बात करें किक के बारे में, पहली वाली किक जो आई थी, एक ही फिल्म आई है अभी तक किक की, फर्स्ट फिल्म जो थी ज़बरदस्त चली थी, Jacqueline Fernandez थी उसमें, रणदीप हुड्डा भी पुलिस वाले के कैरेक्टर में देखने को मिले थे, मिथुन दा थे उसके अंदर। तो फिल्म काफ़ी इंटरटेनिंग थी, लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। कई सारे एक्शन सीक्वेंसेस देखने को मिले जो पोलैंड वगैरह में शूट किए गए थे। याद करिए आप वो सीन्स वगैरह परफॉर्म जो है बात करेगा salman khan ने खुद परफॉर्म किए थे, इवन विदाउट बॉडी डबल। काफ़ी बड़ी चीज़ें होती है ये सब कुछ, मतलब उन्होंने इस एज में आकर सीन्स वगैरह परफॉर्म किए उस पर, मतलब किक ने एक अलग जलवा था। एक तरह आप बात करें उस वक्त के दौर में, अगर आप बात करें, क्योंकि काफ़ी लंबा वक्त हो चुका है किक को देखा जाए तो 8 साल से भी ऊपर हो चुके हैं। तो ऐसा मुझे लगता है कि kick 2 जो है मुझे लगता है अनाउंस कर दी जानी चाहिए। पर मैं कहीं ना कहीं समझता हूँ कि इसलिए मुझे थोड़ा मुझे लगता है कि थोड़ा सा इंतजार करने की जरूरत है, क्योंकि salman khan देखिए अक्षय कुमार या किसी ऐसे अदर एक्टर की तरह लगातार इतनी फिल्में नहीं करते, उनकी फिल्मों में हमेशा गैप होता है। यूजुअली उनकी फिल्म एक साल में एक देखने को मिलती है, साल भर में दो, उससे ज़्यादा फिल्में देखने को मिलती है। इस साल की बात करें अगर 2023 में तो ऑलरेडी bhaijaan फिल्म आ रही है, उसके बाद साल के अंत में tiger3 भी आ रही है। तो देखिए इस साल तो आप कोई उम्मीद नहीं रख सकते। हाँ, हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि उनके बाद अपकमिंग फिल्म उनकी कौन सी है, क्योंकि अभी उन्होंने कोई अनाउंसमेंट अपना लाइनअप ज़्यादा क्लियर किया नहीं, जैसे शाहरुख खान ने कर दिया है। अक्षय कुमार का तो खैर हमेशा ही लाइनअप क्लियर रहता है पूरी तरीके से, तो उनका कुछ क्लियर नहीं है। अजय देवगन का भी लाइनअप पूरी तरीके से क्लियर है, लेकिन उनका भी नहीं है। तो ऐसे में मैं उम्मीद करता हूँ कि जैसे मुझे जो 2-3 फिल्मों की उम्मीद है उसके बारे में बता देता हूँ। मुझे उम्मीद है धूम 4 का अगर अनाउंसमेंट हो जाए salman khan के साथ तो बढ़िया ऑप्शन होगा। kick 2 announcement उनको कर देना चाहिए, उन्हीं की वो फिल्म भी है, ठीक है। उसके अलावा मुझे ऐसा लगता है कि दबंग का सीक्वल हमको देखने को मिलने वाला, दबंग पे काम तो चल ही रहा है, आप लगभग तय समझिए दबंग आएगी आएगी, दबंग पे उनके घर की फिल्म है वो तो वैसे भी, तो वो भी फिल्म आनी आनी, वो कब आएगी वो देखने वाली बात होगी, 2024 में आती है या नहीं आती है वो देखने वाली बात होगी, क्योंकि अभी शूट वगैरह भी उसका चालू नहीं हुआ है। तो ऐसे में मुझे लगता है 2-3 फिल्में उसके अलावा ब्लैक टाइगर को लेकर चल रहा है, लेकिन ब्लैक टाइगर के बारे में अभी रिसेंटली न्यूज़ ये आई है कि ब्लैक टाइगर जो है आने वाली है, लेकिन बन रही है, पर salman khan नहीं कर रहा उस फिल्म में कोई और एक्टर देखने को मिलेगा, तो फिर कोई फर्क नहीं पड़ता उस बात से। ऐसे मैं उम्मीद करता हूँ kick 2 को अगर अनाउंसमेंट कर दिया जाता salman khan की तरफ से तो काफ़ी बढ़िया होगा फैंस के लिए।